वहीं यूपी के कासगंज में बिजली विभाग के लापरवाही से आग लग गई। हालांकि इस हादसे में कोई बड़ा नुकसान नहीं हुआ, लेकिन बिजली विभाग की लापरवाही जरूर सामने आ गई। बता दें, भुजपुरा गांव में ट्रांसफार्मर से ग्यारह हजार वोल्ट का तार टूटकर कई दिनों से लटक रहा था। जब इसकी शिकायत गांव वालों ने बिजली विभाग से की तो बिजली विभाग के कर्मचारी ने लाइन ठीक करने के एवज में पैसा मांगा। बिजली कर्मचारी का कहना था कि जब खर्च के लिए पैसा मिलेगा तभी वो लाइन ठीक करेगा। राहत की बात ये रही कि जिस वक्त ये हादसा हुआ उस वक्त ट्रांसफार्मर के पास कोई मौजूद नहीं था, लेकिन पास में रखा पशुओं का चारा पूरी तरह से जल गया।